नहीं
हेलो, स्वागत करते हैं AGRIMENTORS की इस क्लास में आप सबका। हम मैं अवध बिहारी पाल और आज की क्लास में हम जैसा आपको थंबनेल में पता ही चल चुका होगा कि हम पोल्ट्री से रिलेटेड जो है बात करेंगे। तो सभी लोग जल्दी से जुड़ जाइए और जल्दी जल्दी से जुड़ने के बाद बताइए ऑडियो वीडियो सब क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। एक बार जल्दी से बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है? हाँ जी, सोनू राणा जी, सोनू राणा जी मैंने आपको पहचान लिया जी। एक बार कमेंट करके बताइए ऑडियो वीडियो क्लियर है?
थोड़ा सा पीछे है
नमस्कार सभी को, नमस्कार। चलिए <clears throat> तो आज की शुरुआत करूंगा मैं <clears throat> आज की शुरुआत करूंगा मैं एक बहुत अच्छे कोट से, जैसे कि मैं हर क्लास की शुरुआत करता हूं एक बहुत अच्छे कोट से। सभी बच्चों को ये कोट अपने ध्यान में रखना है और इस ध्यान में इसको अपने मन में लेके ऐसा फील करना है कि जैसे कि हम आने वाले एग्जाम को क्रैक करेंगे और कैसे करेंगे। Only study can change your life, nothing else. तो इसी जोश के साथ लगे रहना है, जॉब लेके छोड़नी है। और जॉब कैसे लेनी है, जब तैयारी तगड़ी होगी तो फिर हम आसानी से उस एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। ठीक है बच्चों, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, कभी मेहनत करने वालों की, कभी भी मेहनत करने वालों की असफलता दूर दूर तक रहती है। असफलता उससे दूर रहती है मेहनत करने वालों से। सफलता एक ना एक दिन आपको मिलेगी अगर आपके पास पूरा पढ़ने का अच्छा तरीका है, सही डायरेक्शन है और उस डायरेक्शन पे आप बेहतरीन तैयारी कर रहे हो। कभी भी पहलवान अगर अखाड़े में जाने से पहले डरता तभी है जब उसकी तैयारी नहीं हो। अगर तैयारी अच्छी होगी पहलवान कभी नहीं डरेगा, वो हारेगा नहीं और ना ही अगर नीचे गिरेगा अगर तैयारी अच्छी होगी। तो ऐसा ही हमारा जीवन है, हमें तैयारी अच्छी रखनी है, AFO हमें मिलेगा ही मिलेगा। इसी शब्दों के साथ मैं अपने लेक्चर को स्टार्ट करता हूं।
देखिए इंडियन पोल्ट्री की हम बात करेंगे तो पोल्ट्री में सबसे पहले हमें क्या समझना है कि पोल्ट्री एक्चुअली है क्या। The term poultry is applied to bird to several species, यानी हम सिर्फ केवल हैन को नहीं लेते हैं, हम क्या करते हैं, बहुत सारी बर्ड्स को लेते हैं, उनकी स्पीसीज को, जैसे फाउल्स हो गया, चिकन्स हो गया, चिकन्स को हम गैलस डोमेस्टिका कहते हैं, डक्स हो गया, टर्की हो गया, और बहुत सारी बर्ड्स हैं जिनको हम इस चिकन में काउंट करते हैं। दैट हैव बीन डोमेस्टिकेटेड, उनको हम रेयर करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं and grow in captivity and rendered product of economic values such as egg, meat, manure etcetera. हम उनको अंडों के लिए, हम उनको मीट के लिए, हम उनको मैन्योर्स के लिए अगर पालेंगे तो ऐसे टर्म को हम क्या बोलते हैं, पोल्ट्री। अब चूंकि हैन का कमर्शियलाइजेशन सबसे ज्यादा होता है तो हैन को हम सबसे ज्यादा इसमें कंसीडर करते हैं। आप लोगों को आ, समझ में आ रहा होगा आई थिंक, कमेंट करके जरा बताइए। Good evening Govind Gautam ji, good evening Upma Pari, Prashant Patel ji, सभी को गुड इवनिंग। और ये बताइए सभी को अभी ऑडियो वीडियो क्लियर है? कमेंट करके बताइए जरा। यस प्रशांत एस पटेल, चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से हमने क्या समझा कि पोल्ट्री हम कंसीडर करते हैं पोल्ट्री के अंदर बहुत सारी बर्ड्स को, लेकिन कमर्शियलाइजेशन ज्यादा होने के कारण हम हैन को सबसे ज्यादा कंसीडर करते हैं। ठीक है, टेक्निकली अगर वर्ड आएगा तो हम क्या कहेंगे कि हम इसमें डक्स को भी कंसीडर करेंगे, टर्की को भी करेंगे और फाउल्स को भी करेंगे। देखिए क्लासिफिकेशन देखते हैं अब हम। किसी भी एनिमल को हमें पढ़ने से पहले उसका जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन बहुत जरूरी होता है। तो जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हम देखते हैं कि किंगडम इसका है एनिमेलिया, एनिमेलिया किंगडम में आता है। फाइलम इसका होगा कॉर्डेटा, और फाइलम कॉर्डेटा की क्या है स्पेशलिटी कि ये एनिमल्स जो हैं वो बैकबोन होती है, इनमें बैकबोन होगी तो ये वेल स्ट्रक्चर्ड होंगे, इनका शेप होगा, एक डिफाइंड शेप होगा। सब फाइलम क्या है, वर्टिब्रेटा है, हैविंग स्पाइनल कॉलम। क्लास इसकी एवीज है। एवीज क्लास का कैरेक्टरिस्टिक क्या है, एवीज क्लास का कैरेक्टरिस्टिक होता है कि इसमें फेदर्ड होते हैं, वार्म ब्लडेड होता है ये, vertebral and four chambered heart होता है। तो ये इसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। सब क्लास इसकी न्यूरेंथिस है, जिसका मतलब क्या है कि इनमें दांतों की बजाय क्या होते हैं, टीथ होते हैं, सॉरी टीथ की जगह पर क्या होते हैं, बीक होती है। ठीक है, तो बीक का काम क्या है, बीक का काम होता है कि जो काम टीथ करेंगे वही बीक काम करेगी, ठीक है। तो ये हमारी सब क्लास हो गई है किसकी, पोल्ट्री की। ऑर्डर की मैं बात करता हूं तो ऑर्डर हमारे पास एक गैलीफॉर्म्स है, दूसरा है एंसारीफॉर्म्स। गैलीफॉर्म्स में क्या होता है कि birds with short wings, legs and toes adopted for scratching. इसके जो हैं छोटे छोटे पंख होंगे और जो लेग्स होंगे, टोज होंगे, वो किसके लिए आते हैं, वो स्क्रैचिंग पर्पज के लिए यूज करते हैं। इस गैलीफॉर्म्स में जो फैमिली है वो दो हैं, एक फेजिनिडी और दूसरा मेलिग्रिडी। जब हम बात करते हैं एंसारीफॉर्म्स की, तो एंसारीफॉर्म्स में जितने भी बर्ड्स आएंगी वो एक्वाटिक रहेंगी और एक्वाटिक बर्ड्स में जो फैमिली आएगी वो एंटीडी आएगी। I think ये इतना सबको क्लियर है? अगर क्लियर है तो यस और नो कुछ बताओ भाई कमेंट्स में। बिल्कुल सब मिलेगा, सब मिलेगा, सारे नोट्स अवेलेबल रहेंगे। पोल्ट्री को खत्म नहीं करेंगे, पोल्ट्री को भी खत्म करेंगे और हम Animal_Husbandry का पूरा का पूरा कंटेंट आपको प्रोवाइड कराएंगे विथ नोट्स। तो जिन बच्चों तक ये क्लास नहीं पहुंची है, जल्दी से एक बार ये शेयर कर दीजिए वीडियो, ताकि और लोग भी उससे जुड़ जाएं, जल्दी जल्दी से जुड़ जाएं। चलिए मैं बात करता हूं इसके गैलीफॉर्म्स के फेजिनिडी फैमिली की। तो फेजिनिडी फैमिली में सबसे पहले गैलस डोमेस्टिकस, जिसको हम हैन कहते हैं, गैलस डोमेस्टिकस जिसको हम हैन कहते हैं, इसको हम लेंगे। फिर दूसरा आता है हमारा पावो क्रिस्टेटस जो कि मोर होती है। तीसरा फेजियन कोल्सिकस, ये हमारी पीजेंट होती है। और सायरेनिक्स जेपोनिका जिसको जापानीज क्वेल कहते हैं। ये जो हैं वो हमारी किस में आते हैं, गैलीफॉर्म्स ऑर्डर के फेजिनिडी फैमिली में। अगला हमारा हमारा फैमिली आता है मेलिग्रिडी, और मेलिग्रिडी फैमिली में मेलिग्रिस गैलीपावो, यानी ये हमारा किसका जूलॉजिकल नेम है, टर्की का। तो ये हमारी टर्की जो है वो मेलिग्रिडी फैमिली की है। तो कई बार फैमिली भी पूछ लेते हैं कि भाई इस बर्ड की फैमिली क्या है, तो वो आपको यहां से पता चल जाएगी। नेक्स्ट हमारी आती है बात एंसारी फॉर्म्स की एंसारी फॉर्म्स की जो फैमिली होगी एंटिडी, उसमें जिसमें हमें ज़्यादातर एक्वाटिक बर्ड्स मिलती हैं। एक्वाटिक बर्ड्स में कौन कौन सी हैं? एक्वाटिक बर्ड्स में हमारी होती हैं एनस प्लायरेंचोस, जिसको हम डक कहते हैं, और दूसरा कहते हैं कैरिनिया मेस्चाटा, जिसको हम मस्कवी डक कहते हैं, और दूसरा एसर एंसर, जिसको गूज भी कहते हैं। तो ये बर्ड्स जो हैं वो सारी की सारी कौन सी हैं? ये बर्ड्स हैं हमारी सारी एक्वाटिक। और एक्वाटिक बर्ड्स आपको पता ही है कि इनके जो टोज रहते हैं उनमें आपस में ज्वाइंट रहता है। वो ज्वाइंट किस लिए होगा? जैसे कि ये डक में देखने को मिल रहा है, ये ज्वाइंट इसलिए रहता है स्किन का ताकि वो अच्छे तरीके से पानी में तैर पाएं और ज़्यादा उनको आसानी रहे पानी में तैरने के लिए। ऐसे एक्वाटिक बर्ड्स के कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए, चलिए बात करते हैं हम किसकी, बात करते हैं हम पोल्ट्री प्रोडक्ट की। तो सबसे पहले जब हम पोल्ट्री प्रोडक्ट की बात करते हैं तो हमारे लिए क्या आएगा, उसका चिक आएगा, जो सबसे छोटा होता है उसका भी हम क्या कर सकते हैं, सेल आउट कर सकते हैं। चिक डे वन का डे ओल्ड चिक होता है जो, उसको हम बेच सकते हैं। दूसरा क्या है, हमारे एग्स हैं। तीसरा क्या है, हमारे पास मैन्योर भी बनती है, हमारे पास मीट भी होता है, हमारे पास पूरा का पूरा एडल्ट होता है जिसको हम एग लेइंग पर्पज से भी बेच सकते हैं और जिसको हम सीधा का सीधा मीट पर्पज से भी बेच सकते हैं। कुछ बर्ड्स के हमारे जो विंग्स होते हैं बहुत सॉफ्ट होते हैं, ठीक है, ऐसे विंग्स को भी हम एक प्रोडक्ट के रूप में यूज कर सकते हैं। उनसे कई बारी जो हमारे फैंसी ड्रेसेस होते हैं या फैंसी हमें कुछ डेकोरम बनाना होता है तो उन बर्ड्स के जो विंग्स होते हैं उनका यूज हम करते हैं, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। स्कोप ऑफ पोल्ट्री, पोल्ट्री का बहुत स्कोप है भाई। पोल्ट्री का स्कोप हमारे इंडिया में बहुत अच्छा है। इसका स्कोप क्यों है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पोल्ट्री का स्कोप सबसे अच्छा इसलिए है क्योंकि ये बहुत जल्दी रिटर्न देता है। जो बहुत जल्दी रिटर्न देने का मतलब क्या है, विद इन सेवन वीक, विद इन सेवन वीक ये क्या करेगा, आपको रिटर्न दे देगा। ये 45 से 50 दिन में आपको रिटर्न दे देगा। अगर आप एक बार एक लॉट को डालते हैं अपने पोल्ट्री फार्म में तो वो आपको 45 दिन में तैयार हो जाएगा, 45 से लेके 50 दिन में। और साइंटिफिक जो पोल्ट्री की हमारी प्रोडक्शन है वो क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि जब अगर हम पोल्ट्री को 50 दिनों से ज़्यादा तक रखते हैं तो वो हमारे लिए अनइकोनॉमिक हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जब भी हम पोल्ट्री को 50 दिनों के ऊपर अपने फार्म हाउस पे रखते हैं तो उसका जो फूड कन्वर्जन रेशियो है, फूड कन्वर्जन रेशियो कम हो जाता है। यानी जितने अमाउंट में वो दाना खाएगा उतने अमाउंट में वो अपने बॉडी का वेट गेन नहीं करेगा। तो अगर हम 50 दिनों के बाद भी अपने पोल्ट्री को फार्म हाउस पे रखते हैं तो ऐसे पोल्ट्री या ऐसे बर्ड्स हमारे लिए अनइकोनॉमिक हो जाते हैं। उनको हमें जल्दी से सेल आउट करना होता है और लगभग जो है बॉडी के अकॉर्डिंग वो दाना ज़्यादा खाता है और उसका मीट जो है यानी मांस जो है उसमें गेन कम होता है। तो ऐसे में फार्मर्स क्या करते हैं, उनके लिए अनइकोनॉमिक हो जाते हैं और जब अनइकोनॉमिक होता है तो लॉस हो जाता है। इसलिए हमें 45 से 50 दिन की जो साइंटिफिक रिकमेंडेशन है, इतने दिनों में हमें उसको सेल आउट कर देना चाहिए। ये मैं बात कर रहा हूं किसके लिए, जब हम प्रोडक्शन कर रहे हों Broiler के लिए, specially for the meat purpose. अगर हम मीट पर्पज की अगर बात करते हैं तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, 45 से 50 दिन के भीतर ही हमें अपने स्टॉक को बाहर बेचना होता है, राइट। सो स्कोप क्या है, it is one of the most vibrant, dynamic and ever expanding sector. ये क्यों? क्योंकि इसमें अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है, रिटर्न जल्दी मिलता है। It has higher potential as a source of additional income, क्योंकि फार्मर को क्रॉप प्रोडक्शन के अलावा एक अलग से सोर्स मिल गया है जिसको वो क्या कर रहा है, जिसको वो कर रहा है कि हम इसकी रेयरिंग करके और क्या कर देंगे, हम अपना प्रॉफिट ले लेंगे। तो ऐसे में क्या होता है, फार्मर को भी लाभ होता है। Returns are fast particularly in broiler farming. जब हम मीट की बात करते हैं तो Broiler की बात हो रही होती है और Broiler में इस रिटर्न ज्यादा है। Can bring a good profit, ये अच्छा प्रॉफिट दे सकता है through poultry product which are great demand. Poultry product के रूप में जो कि इनकी जिनकी डिमांड बहुत ज्यादा है। Value added product based on poultry meat are gaining much popularity among the urban consumers. अगर हम मीट में कोई वैल्यू एडिशन कर दें और उस वैल्यू एडिशन के बेसिस पर हम देखें तो हम बहुत ज़्यादा दूर तक उनको अपने प्रोडक्ट को पहुंचा सकते हैं। जैसे अगर हमारे पास कैपेबिलिटी है कि हम उसको थोड़ा सा प्रोसेस्ड कर दें और प्रोसेस्ड करने के बाद अपने कंज्यूमर्स तक दें, तो ऐसे में संभावना बन जाती है कि हम दूर के मार्केट को भी कैप्चर कर पाएंगे और दूर के मार्केट को कैप्चर करने के बाद हमारा प्रोडक्ट जो है जल्दी खराब नहीं होगा, अगर वो प्रोसेस्ड है तब। नेक्स्ट पॉइंट कहता है by product such as poultry manure can be used as an effective fertilizer in agro farming. अभी आप सभी जान रहे हो कि फर्टिलाइजर के रेट दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं और आप सभी जानते हो कि केमिकल फर्टिलाइजर से हमें क्या मिलता है, टॉक्सिसिटी ही मिलती है, हमारी सॉइल खराब होती है, हेल्थ भी खराब होती है। तो इससे क्या अच्छा क्या है कि हम ऐसे फर्टिलाइजर का यूज करें जो इफेक्टिव भी हो और नुकसान भी ना दे। तो इसका एक अल्टरनेटिव हमें क्या मिलता है, हमें पोल्ट्री का जो फर्टिलाइजर है, जो बीट है, उसको हम यूज कर सकते हैं एज ए फर्टिलाइजर। ये कुछ डेटा है, ये कुछ डेटा है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसका जो लेटेस्ट होगा वो भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। क्या आंध्र प्रदेश जो है अभी भी जो है Egg प्रोडक्शन में सबसे ज्यादा है। आंध्र प्रदेश जो है वो Egg प्रोडक्शन में सबसे ज्यादा है और इंडिया की जो रैंक है वर्ल्ड वाइड वो फोर्थ है, लेकिन किसके अनुसार, ये 2017-18 के अनुसार। ये 2017-18 का डेटा है। इसके पहले आ, मैं आपको जो लेटेस्ट डेटा होगा वो भी प्रोवाइड कराऊंगा, राइट। ये एक टेबल मैं देख बता रहा हूं, ये आंध्र प्रदेश में अभी जो डेटा वो उसका प्रोडक्शन है Egg का वो कितना है, वो इतना है 2,27,930। ये 2020-21 का डेटा है according to government of India, ठीक है। ये सबसे ज्यादा है। बाकी का आप देखेंगे तो ये 21 है, कहां पर है, तमिलनाडु में दूसरे नंबर पे। फिर इसके बाद हमारे पास ये 19 वाला यानी RAJASTHAN में, और फिर इसके बाद हमारा तेलंगाना में। तो इस तरीके से ये 2020-21 का डेटा है। जो जैसे ही लेटेस्ट डेटा अपडेट होता है उसको भी हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे।
जब मैं बात करता हूं इसकी पोल्ट्री सेगमेंट की, तो organised poultry sector in India 70% है। अगर टोटल 70% टोटल पोल्ट्री के सेगमेंट को देखा जाए तो 70% जो है वो ऑर्गेनाइज्ड वे में है और 30% अभी भी ट्रेडिशनल मेथड पे चल रहा है। पोल्ट्री कैपिटल ऑफ इंडिया वो आंध्र प्रदेश को कहते हैं क्योंकि वो उस पर उस वहां पर प्रोडक्शन सबसे ज्यादा है। Contribution of poultry sector in to meat production India 45% के लगभग है। एक टर्म आता है क्राउडिंग। क्राउडिंग टर्म क्या है? देखिए, जब क्या होता है हमारे पोल्ट्री फार्म हाउस पर सपोज करिए कि हमारे पास कैपेसिटी है केवल 100 पोल्ट्री यानी 100 हेंस को रखने की, 100 हेंस को रखने की हमारे पास कैपेसिटी है और हम रख रहे हैं वहां पर 130 हेंस, 130 रख रहे हैं, 120 रख रहे हैं। तो वो जो क्राउडिंग है यानी उनकी भीड़ को ज्यादा बढ़ाना, तो ऐसे में ओवर क्राउडिंग हो जाती है और ये क्या करती है, in over crowding increase mortality, stress as well as production cost. ये हमारे फार्म हाउस पे इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट को बढ़ाएंगे, हमें मोर्टेलिटी यानी उनकी मृत्यु दर ज़्यादा हो जाएगी, वो स्ट्रेस से भी गुजरेंगे, भीड़ ज़्यादा होने के वजह से जिस अमाउंट में उनको फीड कराना होता है वो अमाउंट में फीड नहीं करा पाएंगे, क्योंकि वो आपस में किसके लिए लड़ेंगे, दाना के लिए लड़ेंगे, पानी के लिए लड़ेंगे। और जब ऐसा होता है कि ये ओवर क्राउडिंग हो जाती है पोल्ट्री फार्म में, तो वहां क्या होता है, ओवर क्राउडिंग होने के वजह से छोटे छोटे बच्चे एक दूसरे को चोंच मार के घायल करते हैं। चोंच मार के घायल करने से क्या होता है, उनकी ब्लीडिंग होती है और जो उनका लिटर बिछा हुआ है वहां पर ब्लड गिरता है, तो डिजीज डेवलप होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। और मैं आपको इसके साथ बताता चलूं कि जो Poultry Farming है बहुत सेंसिटिव है, इसमें हायर रिटर्न है, बहुत अच्छा है, लेकिन रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है। रिस्क क्यों ज्यादा होता है? रिस्क इसलिए ज्यादा होता है कि यहां पर ये डिजीज के प्रति बहुत सेंसिटिव है। केवल एक रात चाहिए पोल्ट्री का पूरा का पूरा लॉट खत्म, अगर डिजीज वहां पर डेवलप हो गई तो। जो पोल्ट्री के फार्मर्स होते हैं वो क्या करते हैं, जल्दी से अपने फार्म हाउस पर किसी अनजान व्यक्ति को नहीं आने देते हैं। पहले प्रॉपर तरीके से उसको क्या बोलते हैं, आप पोल्ट्री फार्म हाउस में तब जाइए, मुर्गियों के पास तब जाइए जब प्रॉपर तरीके से आप क्या हो, हैंड वॉश किए हो, पूरी तरीके से सुरक्षित हो। ठीक है।
नेक्स्ट फीडिंग, क्या कहते हैं कि always ensure adequate fresh feed, हमेशा फ्रेश फीड देना चाहिए। Birds that are without feed for six hours, अगर हमने अपने पक्षियों को, उन मुर्गियों को छः घंटे से ज़्यादा भूख में रखा तो ड्रॉप इन प्रोडक्शन, उनका जो प्रोडक्शन है वो गिर जाएगा। प्रोडक्शन गिरने का मतलब क्या होगा? इकोनॉमिक लॉस। इकोनॉमिक लॉस हमें देखना पड़ेगा। And a 12 hour starvation will result in moult of wings feathers. अगर हमने 12 घंटे तक उनको दाना नहीं दिया तो ऐसे में क्या होगा? ऐसे में ये होगा कि उनके जो विंग्स हैं, जो पंख हैं, वो धीरे धीरे लूज होते जाएंगे, उनको भूखमरी यानी उनके सिम्टम्स आ जाएंगे कि ये पक्षी जो हैं भूखे हैं, और उनका प्रोडक्शन तो धीरे धीरे जो होना था वो गिर ही जाएगा। Next is lightning. Lightning क्या कहती है? प्रॉपर लाइटनिंग होनी चाहिए। जितना छोटा बच्चा होगा, जो चिक्स होंगे उनका टेम्परेचर हमें ज़्यादा देना पड़ता है, जो बड़े होंगे उनका टेम्परेचर धीरे धीरे हमें कम करना पड़ता है। एक वो टर्म आता है लाइटनिंग, जिसमें हम क्या करते हैं, the duration of light should be 16 hours. हम इनमें लगभग जो है 16 आवर्स की जो है लाइटनिंग प्रोवाइड कराते हैं, बट not beyond 17 hours, 17 घंटे से ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमें उनको सोने के लिए भी बोलना है। यानी हम बोलेंगे कि आप सोइए, अगर आप सोएंगे नहीं तो स्वस्थ कैसे रहेंगे, इसलिए उनको रेस्ट भी चाहिए। तो 16 से लेकर 17 घंटे तक हम उनको लाइटिंग देंगे और उसी लाइटिंग से क्या होगा, उनको टेम्परेचर भी प्रोवाइड कराया जाएगा। ऐसे पोल्ट्री फार्म्स जहां पर लाइटनिंग की व्यवस्था नहीं है, वहां पर क्या करते हैं टेम्परेचर मेंटेन के लिए, वहां पर एक टीन का डब्बा लिया जाता है और उस टीन के डिब्बे में थोड़ी सी आग को रखा जाता है ताकि वहां पर गर्मी पैदा हो। ठीक है, तो इस तरीके से हम आ, उनको लाइटनिंग देते हैं। No advantages is obtained by exceeding the this limit. अगर हम उस लाइट की लिमिट को बढ़ाते हैं तो कोई हमें एडवांटेजेस नहीं मिलता है। The amount of light given to the flock in one day should never be less than that given that day before. ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम पहले कितने घंटे दे दी, दूसरे कितने घंटे दे दी, यानी हम जो फॉर्मेलिटी रखेंगे वो यूनिफॉर्म रखेंगे। हमने जो तय किया है अपने शेड्यूल्ड के अनुसार, उसी शेड्यूल्ड के अनुसार अपनी क्या देंगे, पोल्ट्री को लाइटनिंग देंगे। ठीक है, Next is decreasing day length can premature cause hens to go out production. 140 watt electric bulb is sufficient for 200 square feet. 200 square feet को कवर करने के लिए 40 वॉट का इलेक्ट्रिक बल्ब सफिशिएंट है। और ऐसे बल्ब को हम चूज करते हैं जो हमें टेम्परेचर के साथ साथ लाइटनिंग भी प्रोवाइड कराए। आगे मैं आपको बताऊंगा जो हम बल्ब यूज कर रहे हैं, जो हम बल्ब यूज कर रहे हैं उस बल्ब को जिस तरीके से हम ऐसे लगाते हैं इसको कहा जाता है होवर, इसको कहा जाता है होवर। और ज्यादातर ये होवर कहाँ लगाया जाता है, हम लगाते हैं ब्रूडर हाउस में, जहां की नवजात जो है बच्चे हैं। और नवजात बच्चों को क्या है, ज्यादा लाइट चाहिए, टेम्परेचर ज्यादा चाहिए, तो ऐसे बच्चों की सेफ्टी के लिए हम वहां पर रखते हैं। उन बच्चों की केयर बहुत करनी पड़ती है। क्यों केयर करनी पड़ती है? क्योंकि सेंसिटिव बहुत होते हैं वो। डे ओल्ड चिक से लेके जब तक कि उनकी पूरी मैच्योरिटी नहीं हो जाती है दो हफ्ते की, जब तक कि वो बहुत सेंसिटिव रहते हैं। ऐसा तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि पोल्ट्री जो है वो हमेशा क्या है, एक सेंसिटिव प्रोडक्ट है। क्यों? क्योंकि वो डिजीज से बहुत जल्दी सफर करता है। बहुत अच्छे हिमांशु सैनी, राजकुमार, बहुत सही। आप सभी लोग आ, क्लास से जुड़े रहिए और सभी लोगों तक अपना क्लास ये पहुंचाने का प्रयास करिए। सो जल्दी से जल्दी शेयर करिए इस वीडियो को। चलिए, एक टर्म आता है नेक्स्ट टर्म, डीबीकिंग। डीबीकिंग क्या है? देखिए, डीबीकिंग में क्या होता है कि जब भी उनकी चोंच उनको हानि पहुंचाने लगे, जैसा कि मैंने पहले बताया था, अगर ओवर क्राउडिंग है हमारे पोल्ट्री फार्म में, तो ओवर क्राउडिंग के होने के वजह से क्या होता है कि वो जो चोंच एक दूसरे को मारते हैं तो एक दूसरे को डैमेज करते हैं, ब्लड भी निकाल देते हैं। तो ऐसे में हमें क्या करना होता है, उनकी चोंच का जो सबसे नुकीला हिस्सा है उसको रिमूव करना पड़ता है। ठीक है, तो उसको जब हम रिमूव करते हैं तो वो टर्म होता है डीबीकिंग। और डीबीकिंग में debeaking is the partial removal of the beak of poultry, specially layer hens. Layer hens के रूप में ही हम करते हैं। जो लेयर हेंस हैं यानी जो अंडे देती हैं उनको, और Broiler के केस में भी हम करते हैं, क्योंकि Broiler के छोटे-छोटे बच्चे आपस में लड़ेंगे तो जल्दी से वो डेवलपमेंट नहीं कर पाएंगे। Poor debeaking can adversely affect egg production. ये लेयर की बात कर रहा हूं मैं कि अगर लेयर में एग प्रोडक्शन, अ, हम ले रहे हैं तो वहां पर डीबीकिंग नहीं की गई है तो उनके, उनका जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा।
नेक्स्ट हमारा टर्म आता है कलिंग। तो कलिंग एक ऐसा टर्म है कि हम बोलेंगे कि when we are removing any birds from the flock, झुंड से किसी भी बर्ड को अलग रखना या हटाना, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? Culling. Unsuitable and uneconomic bird should be timely culled, यानी उनको उस फ्लॉक से, उस झुंड से अलग करना, क्योंकि वो अनइकोनॉमिक हैं। और अनइकोनॉमिक क्यों हैं? क्योंकि वो उतना प्रोडक्शन नहीं दे रहे हैं, या तो बीमार हो गए हैं या किसी स्पेशल डिजीज से सफर कर रहे हैं। तो अगर सफर कर रहे हैं तो ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में ये होता है हमें उनको अलग करना होता है। और अलग करने के का कारण क्या है कि हमारा बाकी का जो झुंड के पक्षी हैं बचे हुए, उनको वो डिजीज ना हो जाए। ठीक है, तो हमें अपने पक्षियों को उस डिजीज से बचाने के लिए क्या करना होता है, हटाना होता है। ठीक है, तो आ, ये तो हमने टर्मिनोलॉजी पढ़ी, और टर्मिनोलॉजी के बाद मैं आपको थोड़े से टर्म और बताऊंगा कि किनको क्या कहा जाता है। जैसे मैं बात करूंगा चिकन की यानी हेंस की, तो हेंस के यंग को चिक बोला जाता है, एडल्ट को कॉक बोला जाता है जो मेल होगा, और जो एडल्ट का फीमेल होगा उसे हेन बोला जाएगा। किसके केस में? चिक के केस में, चिकन के केस में, यानी हेन की बात कर रहे हैं, गैलस डोमेस्टिकस। यहां डक की बात आ गई, तो डक के जो यंग होगा, जो न्यू बॉर्न होगा, उसको डकलिंग बोलेंगे, और एडल्ट मेल होगा उसको ड्रैक और फीमेल को डक बोलेंगे। टर्की के केस में क्या होगा, इसको पॉल्ट बोलेंगे, इसको टॉम बोलेंगे, किसको? एडल्ट के मेल को, और इसको फीमेल। इसीलिए आपने जो जो पढ़ा होगा, वो कार्टून देखा होगा टॉम एंड जेरी, ठीक है, तो वो यहीं से निकला। स्वान, हंस की मैं बात कर रहा हूं, साइनगेट इसके यंग को बोलते हैं, स्वैन इसके मेल को, और इसके फीमेल को भी स्वैन बोला जाता है। I hope इतना समझ में आ गया होगा आपको। भाई बताओ, सभी को समझ में आ रहा है बच्चों? कमेंट करके बताइए, कमेंट करके बताइए बच्चों, समझ में आ रहा है कि नहीं? चलिए, ये देखिए, ये महत्वपूर्ण जो टेबल है बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछता है कि इनका इंक्यूबेशन पीरियड कितना है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत बार क्वेश्चन के incubation period of chicken, incubation period of duck, turkey, ostrich, इन सब के ये पूछे जाते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। ठीक है, इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है भाई? एक ऐसा पीरियड जिसमें हम उन बच्चों, उन अंडों को रखते हैं उतने दिनों के लिए और इसके बाद उनकी हैचिंग होती है। हैचिंग क्या है? Hatching is the process by which a new chick comes out from the egg. वो अंडे से बाहर आ रहा होता है, उस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं हैचिंग। और जो इंक्यूबेशन पीरियड होगा वो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कि हम उन अंडों को उन उतने दिनों तक रखते हैं ताकि उनमें जो है उस चिक का डेवलपमेंट हो जाए। अंडों में जब बच्चा बन रहा होता है उसकी पहचान करने के लिए एक हमारे पास टेस्ट होता है जिसको कहते हैं कैंडलिंग टेस्ट। कैंडलिंग टेस्ट क्या होता है? हाँ भाई बच्चों, कैंडलिंग टेस्ट के बारे में कुछ पता हो तो बताओ भाई। सूरज तिवारी आप बेस्ट हैं, बहुत सही, धन्यवाद आपको। रणधीर हंड्रेड परसेंट, बिल्कुल बिल्कुल आप सभी को। हिमांशु सैनी बिल्कुल बिल्कुल जी। तो यही हम प्रयास करेंगे कि आप तक कंटेंट पूरा पहुंचे, आप तक नोट्स पूरे पहुंचे। और जो लोग आ, हमारे YouTube चैनल से अभी नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ऐसे बच्चे जिनको लगता है कि मैं तैयारी कर सकता हूं, जिनमें कैपेबिलिटी है, वो इस माध्यम से हमारे YouTube के प्लेटफॉर्म के माध्यम से ज़्यादा पढ़ पाए। देखिए, इंक्यूबेशन पीरियड चिकन का 21 डेज रहता है, डक का 28 डेज रहता है, टर्की का भी 28 डेज रहता है, ऑस्ट्रिच का 42। ऑस्ट्रिच आपने देखा होगा, ये थोड़ा सा चिकन से कैसा बड़े शरीर का होता है, इसलिए इसका जो है जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो भी बड़ा है। कितना है? 42 डेज। क्रोमोसोम नंबर बहुत बार पूछा गया है, यहां तो बहुत बार पूछा गया है यूपी के स्टेट एग्जामों में कि क्रोमोसोम नंबर कितना है, या फिर अन्य स्टेट एग्जामों में।
तो चिकन के केस में 39, डक के केस में 40, टर्की के केस में 40, ऑस्ट्रिच के केस में 40। ये क्या है इनके chromosome number. Age of sexual maturity, age of sexual maturity का मतलब क्या है कि वो कब मैच्योर होंगे सेक्सुअली। तो उनके लिए क्या है, चिकन के केस में ये 18 से 20 सप्ताह में तैयार हो जाते हैं और डक के केस में 28 से 30 और टर्की के केस में 28 से 30 और ऑस्ट्रिच के केस में बावन दिनों में ये सेक्सुअली मैच्योर हो जाते हैं। जैसा कि आपको सबको पता है कि अलग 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 एनिमल्स के भी अलग अलग प्यूबर्टी स्टेज होती है। जो प्यूबर्टी का मतलब क्या है, सेक्सुअली मैच्योर, ठीक है। जैसे मैं बात करता हूं गेस्टेशन पीरियड की। गेस्टेशन पीरियड किसका, काऊ का 285 डेज, भैंस का 310 दिन और अन्य जानवरों का अलग अलग है। तो इस तरीके से हमें ये पता होना चाहिए कि किस बर्ड्स के लिए या किस एनिमल्स के लिए कौन सा टर्म हम यूज कर रहे हैं। मैंने Animal_Husbandry की भी क्लास जो हमारी हुई थी उसमें हमने आपको बताया था कि हमारी एक टेबल दी गई हुई है, उस टेबल में कंप्लीट इंफॉर्मेशन है कि किस एनिमल को हमें क्या-क्या बोलना है, उसका टर्म क्या है, ठीक है। जब वो एक्ट ऑफ मेटिंग है तो क्या कहेंगे हम उसको, अगर वो बच्चा पार्टुरेशन बच्चा देने की प्रक्रिया है तो अब हम उसको प्रक्रिया को क्या कहेंगे। तो अलग-अलग एनिमल्स के केस में अलग-अलग होता है और बहुत बार क्वेश्चन सीधा-सीधा वहीं से उठाया जाता है, ठीक है। तो I hope आपको जो है कुछ दिनों में हमारी Animal_Husbandry की भी क्लास मिलेगी और Animal_Husbandry जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। हर बार AFO में क्वेश्चन वहां से बनते हैं। सबसे बड़ी समस्या क्या आती है कि प्रॉब्लम क्या होती है कि बच्चे हमेशा ये पूछते हैं कि किसके Animal_Husbandry के केस में मेरे पास कंटेंट नहीं है, Animal_Husbandry के केस में मेरे पास कंटेंट नहीं है, अच्छी बुक अवेलेबल नहीं है, अच्छे नोट्स अवेलेबल नहीं है। तो नो डाउट आपको नोट्स भी मिलेंगे, आपको वीडियो लेक्चर भी मिलेंगे, सारा सब कुछ मिलने वाला है। बस आपको हमारे साथ में रहने की ज़रूरत है। आप हमारे साथ बने रहिए, फिर हम आपको Animal_Husbandry में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बचने देंगे जो कि कवर अप ना किया गया हो, चाहे वो कोई स्टेट एग्जाम हो, चाहे वो हमारा AFO, AFO हो या NABARD हो या फिर अन्य कोई एग्जाम हो। देखिए बच्चों, अगर मैं AFO की बात करता हूं, थोड़ा सा मैं आपको बात कर रहा हूं किसकी, AFO की मैं बात करता हूं। AFO में क्या होता है, बच्चे चलते हैं कि मुझे वहां से कंटेंट चाहिए जहां सबसे लोग ज्यादा हों। ये कोई गारंटी नहीं होती है कि सबसे ज्यादा लोग जहां हैं वहां पर आपको क्वालिटी मटेरियल मिल रहा है। क्वालिटी मटेरियल आपको खुद समझना पड़ेगा कि कहां मिलता है। ग्रेजुएशन के बाद अगर आपके पास इतनी मैच्योरिटी नहीं है कि आप ये सिलेक्ट कर पाओ कि अच्छा मटेरियल कहाँ है, तो वो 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 स्थिति अच्छी नहीं है। आपका सही डायरेक्शन एग्जाम में, एग्जाम के आई थिंक वॉइस डिस्टर्ब हो गई थी, अभी बताओ ऑडियो वीडियो क्लियर है? हाँ जी। <clears throat> चलिए, मैं बात कर रहा था AFO की। AFO एग्जाम जो है उसका नेचर और किसी दूसरे एग्जाम का नेचर बिल्कुल अलग है। यदि आप AFO का एग्जाम तैयार कर रहे हो और किसी दूसरे एग्जाम में जो आए हुए क्वेश्चन हैं उनके पैटर्न्स को देख रहे हो, तो I think ये आप जस्टिफाई नहीं कर रहे हो। आपको क्या करना होता है, आपको AFO के लिए AFO जैसे क्वेश्चंस की तैयारी करनी पड़ती है। सपोज मैं बात करता हूं कि अभी टीचिंग से रिलेटेड यूपी में एक एग्जाम आने वाला है जिसको यूपी टीजीटी बोलते हैं, यूपी टीजीटी। और यूपी टीजीटी का एग्जाम जो है बहुत महत्वपूर्ण है। और यूपी टीजीटी के एग्जाम में मैं आपको श्योरिटी देता हूं कि जिस बंदे ने पूरा सिलेबस कंप्लीट किया है उसके क्वेश्चन कहीं नहीं जाते हैं बाहर। लेकिन समस्या ये होती है कि वो क्वेश्चन को, फ्रेमिंग को समझना ही नहीं चाहते हैं, वो AFO लेवल की तैयारी कर रहे होते हैं।
तो ये आपको क्या करना है, आपको एग्जाम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं उनके जैसी तैयारी करनी है। सब्जेक्ट वाइज चलिए जैसा आप चाहते हैं। चलिए बात करते हैं। चलिए मैं बात करता हूं किसकी, न्यूट्रिएंट की। न्यूट्रिएंट की जब मैं बात करता हूं तो न्यूट्रिएंट में कंटेंट क्या क्या है, यानी हमारे चिकन में क्या कंटेंट होता है और Egg में क्या कंटेंट। तो वाटर की जब मैं बात करूंगा तो वाटर 66% पाया जाएगा किसमें, चिकन में। चिकन में कितना होगा, 66%। और वही मैं बात करूंगा प्रोटीन की तो 21%, फैट 9%, मिनरल 3.5%। ये तो हो गई बात चिकन की यानी मीट की। जब मैं बात करूंगा Egg की तो वाटर 66%, प्रोटीन लगभग 13%, ठीक है, और फैट कंटेंट 11%, मिनरल्स 11%। इस तरीके से इसका क्लासिफिकेशन है और इन टेबलों से ज़्यादातर क्वेश्चन लगातार आते हैं, इन टेबलों से क्वेश्चन लगातार आते हैं। तो आपको ये मान के चलना है कि हम जो भी आपको टेबल प्रोवाइड कर रहे हैं वो क्या है, वो आपको याद करना ही करना है, चाहे जैसे हो, ठीक है। तो आप इन टेबलों को याद रखिए, डेटा आपको मिल जाएगा, ठीक है, उसके नोट्स बनाइए प्रॉपर और प्रॉपर तरीके से तैयार करिए। ये होल, ये वाला है कॉन्सेप्ट। चलिए इंक्यूबेशन को हम देखते हैं कि इंक्यूबेशन कैसा है। अभी जो मैंने स्किप करी है स्लाइड्स वो सब आपको मिलेंगी। अभी मैं एक टर्म और बताने जा रहा हूं जिसको बोलते हैं इंक्यूबेशन। इंक्यूबेशन क्या है? Providing temperature and humidity for the, जो कि अभी मैं बात कर रहा था कि जो मुर्गियों का जो इंक्यूबेशन है चिकन का, वो पीरियड कितना है, वो 21 दिन है। तो इंक्यूबेशन होता क्या है? Providing temperature and humidity for the normal development of embryo in egg. उस एम्ब्रियो के डेवलपमेंट के लिए जो हम टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी देते हैं उस प्रोसेस को कहते हैं इंक्यूबेशन। आपने बहुत बार जो है इंक्यूबेटर बर्ड भी सुना होगा। इंक्यूबेट, इंक्यूबेट, इंक्यूबेटर क्या होता है? इंक्यूबेटर वो होता है जिसमें हम नवजात शिशु को रखते हैं और वो नवजात शिशु क्या है कि उसको प्रीमेच्योर उसकी डिलीवरी हो गई है वैस, और उसको हमें वैसा ही टेम्परेचर देना है जैसा उसको गर्भाशय में अपनी माँ के पेट में मिल रहा था। तो वैसे ही क्या है कि हमें अंडों के केस में भी क्या करना होता है, अंडों के केस में क्या करना होता है, हमें उनको ह्यूमिडिटी देनी पड़ती है, हमें उनको टेम्परेचर देना होता है। नेक्स्ट क्या करें, इट मे बी आर्टिफिशियल और नेचुरल। तो इंक्यूबेशन क्या होता है, नेचुरली भी होता है और आर्टिफिशियल। नेचुरली कैसे होता है, जब मुर्गियाँ अंडे के ऊपर बैठकर उनको क्या करती हैं, उनको टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं अपने बॉडी से। वो पंखों से सारे अंडों को ढक लेंगी और उनके ऊपर बैठ जाएँगी, फिर उनको टेम्परेचर देंगी। और इंक्यूबेशन के समय जब नेचुरल इंक्यूबेशन होता है तो मुर्गियां पानी कम पीती हैं। मुर्गियां पानी कम क्यों पीती हैं? ताकि उनकी जो बॉडी है वो ज़्यादा गर्म रहे और ज़्यादा गर्म होने के वजह से उन अंडों तक प्रॉपर टेम्परेचर पहुंचता है। जब हम बात करते हैं आर्टिफिशियल टेम्परेचर की, तो आर्टिफिशियल टेम्परेचर में क्या होता है, आर्टिफिशियल टेम्परेचर में हम देखते हैं कि एक मशीन होती है और मशीन में हम अच्छे तरीके से उन अंडों को रखते हैं, उनको रोटेट भी करते हैं और उनको हम अच्छा जो टेम्परेचर रिक्वायर्ड है वो प्रोवाइड करा रहे होते हैं। Next is machine which provide all these is called incubator. जो मैंने आपको टर्म अभी बताया था कि इंक्यूबेटर भी होता है, जो मशीन होती है उसको हम इंक्यूबेटर बोलते हैं। Incubation period in chicken 21 days, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं और ये डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है। Incubation period of the chicken.
Screen bright हो गई।
Screen bright हो रही है, अभी तो और ज्यादा हो गई है सर। चलिए अब बताओ बच्चों, अभी ठीक है स्क्रीन? स्क्रीन का स्टेटस बताओ भाई, अभी ठीक है? बिल्कुल राजकुमार जी, Animal_Husbandry भी हम कवर करेंगे। एनिमल हस्बेंड हस्बेंड्री को भी पूरा कंप्लीट, जिसमें हम प्रॉपर तरीके से लेक्चर, नोट्स और आपकी टेस्ट सीरीज भी रहेगी। अभी ठीक है? कमेंट करके बताइए अभी ठीक है? चलिए, हैचिंग, हैचिंग वर्ड आया है तो हैचिंग क्या है? Hatching process, process of breaking out of an egg shell after completion of incubation.
जो ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर मिला है उस ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर के वजह से जो अंदर जो चिक्स का डेवलपमेंट हो रहा था वो डेवलपमेंट हो चुका है, अब उसको बाहर आना है। तो जो बाहर आने की प्रक्रिया है उसको हैचिंग बोलते हैं। और ऐसी हैचिंग की प्रक्रिया जो है वो कब होती है, जब हमारा इंक्यूबेशन पीरियड जो 21 डेज का है वो कंप्लीट हो गया हो और बच्चा अंदर है या नहीं है उसको हम एक टेस्ट होता है कैंडलिंग, इस कैंडलिंग टेस्ट से हम क्या करते हैं, चेक करते हैं। इस कैंडलिंग टेस्ट में हम क्या कर रहे होते हैं, इस कैंडलिंग टेस्ट में हम क्या करते हैं, एक बॉक्स लेते हैं, बॉक्स के अंदर हम एक बल्ब लगा देते हैं और जो खाली बॉक्स है उसके अंदर बल्ब लगा दिया और ऊपर बहुत छोटा सा, बहुत छोटा सा हम क्या करेंगे, एक होल बना देंगे। जैसे कि हमने ये बॉक्स लिया, बॉक्स के अंदर हमने एक बल्ब लगा दिया, बल्ब से जो है रोशनी आ रही है और यहाँ पर अब एक हमने होल कर दिया इस सरफेस पर, तो वो जो रोशनी होगी वो डायरेक्ट उसी होल से निकलेगी और ये रोशनी के ऊपर हम क्या करेंगे, यहाँ पर अंडा रख देंगे, यहीं पर हम अंडा रख देंगे और अंडा रखने के बाद हम देखेंगे कि इसमें कोई मूवमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर वो मूवमेंट हमें दिखता है it means उसमें जो है वो बच्चा डेवलप हो रहा है। अगर वो मूवमेंट नहीं हो रहा है तो इस कैंडलिंग टेस्ट के वजह से हम ऐसे अंडों को सेपरेट कर सकते हैं जिनमें बच्चा नहीं बन रहा है। तो हमारे लिए जो इंक्यूबेटर मशीन होती है उनमें सिर्फ अच्छे ही अच्छे हम अंडे रखें ताकि जो चिक्स को जन्म दे सकें, ठीक है। उनके इंक्यूबेशन पीरियड खत्म होने के बाद हमें उनसे चिक मिल सके। Specific conditions for hatching, hatching के लिए स्पेसिफिक कंडीशन क्या होनी चाहिए? देखिए ह्यूमिडिटी की मैं बात करता हूं, टेम्परेचर की मैं बात करूं सबसे पहले तो टेम्परेचर 1 से 18 दिन के लिए कितना होता है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास। दूसरा, जब 19 से 21 दिन होता है तब हम क्या करते हैं, थोड़ा सा टेम्परेचर क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं, थोड़ा सा शेक करते हैं, यानी 36 से लेकर 37.5 तक रखते हैं, थोड़ा सा कम कर देते हैं। फिर इसके बाद जब ह्यूमिडिटी की मैं बात करता हूं तो 60% टू 18 डेज, जो फर्स्ट 18 डेज होंगे उनमें हम 60% रखेंगे।
और इसके बाद क्या करेंगे, 70% देयर आफ्टर। टर्निंग, टर्निंग क्या होता है कि हमें उन अंडों को एक तरफ से दूसरी तरफ पलटना होता है ताकि टेम्परेचर पूरी की पूरी सरफेस पे लगे। तो टर्निंग क्या होता है, once every 4 hours up to 18 days. पहले 18 दिन हमें हर 4 घंटे में उनको हिलाना होता है, फिर इसके बाद ना भी हिलाएं तब भी हमारा काम चल जाएगा। वेंटिलेशन, वेंटिलेशन का मतलब है कि हमें उनको फ्रेश एयर देनी है। क्यों? क्योंकि वो जो अगर एक ही जगह भरे रहेंगे तो ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, इसीलिए हमें प्रॉपर वेंटिलेशन देना होता है ताकि उनके पास ऑक्सीजन की पर्याप्त, क्योंकि उस अंडे के अंदर क्या हो रहा है, एक बच्चा डेवलप हो रहा है, और ऑफ कोर्स जब वो डेवलप हो रहा है तो उसको क्या चाहिए, उसको ऑक्सीजन चाहिए। किसके लिए? रेस्पायरेशन के लिए। मैं बात करता हूं कॉमन ब्रीड की जो पोल्ट्री में पाई जाती हैं। पोल्ट्री में बहुत सारी ब्रीड होती हैं। Indian poultry breeds provide good quality meat but produce small size eggs. जो इंडियन ब्रीड होंगी उनके पास क्वालिटी वाइज एग तो अच्छा होगा, लेकिन वो जो है साइज में छोटे रहेंगे। They have natural immunity against common disease as compare to exotic varieties breed abroad which require greater protection and immunization. तो मैं बात कर रहा हूं कि जो इंडियन की जो देसी ब्रीड होगी उसके, उसकी ससेप्टिबिलिटी ज्यादा रहेगी। क्यों? क्योंकि वो डिजीज के अगेंस्ट ज्यादा पावरफुल तरीके से लड़ सकती हैं। जैसे मैं बात करता हूं अपनी एक इंडिया की ब्रीड है जो मध्य प्रदेश में जिसको जो है मिलती है ज्यादातर कड़कनाथ, उसमें डिजीज बहुत कम पाई जाती है। जबकि जब मैं बात करूंगा एग्जॉटिक ब्रीड की, वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, वो बहुत जल्दी जो है डिजीज से सफ़र करेंगी। देखिए ये ब्रीड, ब्रीड की मैं बात करता हूं तो जो है अमेरिकन जो ब्रीड है, एशियाटिक है, मेडिटेरियन है एंड इंग्लिश है। Plymouth Rock, Rhode Island Red, New Hampshire, ये अमेरिकन की ब्रीड है जो अमेरिकन रीजन की हैं। ब्रह्मा, कोचिन, लैंक्शन ये एशियाटिक हैं। लेगहॉर्न जिसको हम व्हाइट लेगहॉर्न भी बोलते हैं, मिनोरका ये मेडिटेरियन है। कॉर्निश, ऑस्ट्रेलोप, ऑस्ट्रोलॉप, लॉर्प ये इंग्लिश की हैं। तो ये जो ब्रीड हैं इनको सीधा सीधा भी पूछा जाता है कि जैसे मैं बात करूं ये ये वाला जो व्हाइट लेगहॉर्न है ये सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। क्यों? व्हाइट लेगहॉर्न सबसे ज़्यादा अंडे देती है पूरे वर्ल्ड में। अगर पर बर्ड बात करूं तो सबसे ज़्यादा अंडा देने वाली व्हाइट लेगहॉर्न ही है। ठीक है। स्पेसिफिकेशन, ये देखिए स्पेसिफिकेशन है किसके? बर्ड्स के। Shank, skin colour, earlobe colour, purpose, size, shell colour, examples, ये अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे इनको कैटेगराइज किया गया है। जैसे अमेरिकन के शैंक क्लियर होंगे, स्किन कलर येलो होगा, ईयरलोब कलर रेड होगा, पर्पस डुअल पर्पज है <coughs> यानी हम अंडे के लिए भी कर सकते हैं और मीट के लिए भी कर सकते हैं। इसका मीडियम साइज है, ब्राउन सेल कलर होगा, किसका? अंडे का। इसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो ये हैं, Rhode Island red, Plymouth Rock, New Hampshire. ठीक है। मैं बात करता हूं एशियाटिक की, तो इसमें जो फेदर्ड हैं, इसके जो सेंक जो है वो फेदर्ड रहेगा, येलो कलर रहेगा स्किन का, रेड ईयरलोब कलर रहेगा। ये पर्पज कौन सा? एशियाटिक मीट पर्पज की है। मैसिव ब्राउन, इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? ब्रह्मा, कोचीन, लैंक्शन। बात करता हूं इंग्लिश की, तो इंग्लिश का जो शैंक है वो क्लीन है। मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा इसका पूरा बॉडी स्ट्रक्चर। उस बॉडी स्ट्रक्चर के बेसिस पे आप समझ पाएंगे कि जो है इसके किस बॉडी पार्ट को क्या बोलते हैं। ठीक है, तब आप ज्यादा क्लियर कट उसको जो है समझ पाएंगे। व्हाइट इसका skin colour <coughs> sorry earlobe colour होगा red, purpose dual, size medium, shell colour brown. इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? कॉर्निश, ऑस्ट्रोलॉप, ड्रॉरकिंग, ऑर्पिन ऑर्पिंगॉट ऑर्पिंगटन और ससेक्स, ये इसके एग्जाम्पल हैं। मेडिटेरियन की मैं बात करता हूं तो इसका जो है शैंक क्लीन है, स्किन कलर येलो और व्हाइट है, इसका जो ईयरलॉप कलर है वो वाइट है। इसका जो पर्पज है वो लेग एग पर्पज से अंडे के लिए। स्मॉल साइज है, वाइट कलर है एग का, जिसमें एग पर्पज के लिए लेग हॉर्न, मिनोरका, एनकोना, ये सारी ब्रीड जो हैं हमारे किसके लिए हैं, अंडा देने के लिए। लेग हॉर्न तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ब्रीड है अंडे के लिए, और मिनोरका भी कभी-कभी पूछ ली जाती है बहुत सारे एग्जाम में। तो आई थिंक आपको जो है पोल्ट्री से संबंधित जो जितनी भी क्वेरी थी वो आपकी काफ़ी हद तक क्लियर हुई होंगी। और नेक्स्ट लेक्चर में मैं कोशिश करूंगा कि आपको और बेहतर तरीके से जो है आपको बता पाऊं। तो आज का लेक्चर मैं इतना ही रखता हूं। आगे के लेक्चर के लिए आप मुझे कमेंट करके बताइए कि कौन सा टॉपिक आपको ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है इसमें, जिसको मैं कवर अप करूं नेक्स्ट लेक्चर में। Saurabh Khot, Sussex is breed contains feathered hair. जी बिल्कुल, सारा सब कुछ मिलेगा आपको, बिल्कुल। चलिए तो आज की क्लास को इतना ही रखते हैं, कल मिलते हैं। ओके, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।